हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं Doctor Strange Multiverse of Madness के मेन विलन के बारे में कि उसकी कहानी किस तरह Doctor Strange Multiverse of Madness की कहानी में टेक प्लेस करेगी, प्लस डॉक्टर स्ट्रेंज ने ऐसा क्या गलती किया था जिसके वजह से उसको ये सब भुगतना पड़ रहा है। इस वीडियो के अंदर मैं दो पॉसिबिलिटी डिस्कस करूंगा कि इस मूवी के अंदर मेन विलन का रोल किस तरह प्ले आउट हो सकता है। So without wasting any more time चलिए डायरेक्ट वीडियो पे आते हैं। सो, इस वीडियो को अभी बनाने का मतलब एंड मकसद ये है कि हाल ही में निकले टीवी स्पॉट से पहले डॉक्टर स्ट्रेंज का एक भी शॉट हमें ऐसा देखने को नहीं मिला था जो कि हमें ये आइडिया दे कि Doctor Strange end fight sequence में होगा, क्योंकि इतना तो तय है कि एंड फाइट सीक्वेंस एक बर्फीले इलाके में मौजूद कैसल के अंदर या बाहर होगा या फिर नियर बाय में भी हो सकता है। एस कैसल के बाहर वोंग और इस नटराज पोज में डॉक्टर स्ट्रेंज को देख सकते हैं, वहीं कैसल के अंदर हम वांडा, वोंग, अमेरिका चैवेज और डिफेंडर स्ट्रेंज की बॉडी पीछे पड़ी हुई देख सकते हैं, जिसकी वजह से मुझे ऐसा लगा था कि बाहर जो मॉन्स्टरस डॉक्टर स्ट्रेंज दिखा है उसके अंदर हमारा डॉक्टर स्ट्रेंज होगा, क्योंकि वो बॉडी तो डिफेंडर स्ट्रेंज की है जो कि मूवी के स्टार्टिंग में ही मारा जाता है। सो, जिस तरह लोहा को लोहा काटता है उसी तरह स्कारलेट विच जो कि केओस मैजिक यूज करके नाक में दम कर ले होगी डॉक्टर स्ट्रेंज की, उसको रोकने के लिए Doctor Strange dark magic use करेंगे, बट वो अपने बॉडी में रह के ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि अगर उन्होंने ऐसा किया तो हो सकता है कि कहीं उनका हाल what if के सुप्रीम स्ट्रेंज जैसा ना हो जाए, जो खुद के अंदर समाये मॉन्स्टर को भी कभी कभार कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। बट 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 अगर आप इस वाले सीन में देखोगे तो आपको बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े दिखेंगे, विच इंप्लाइज कि हमारा डॉक्टर स्ट्रेंज भी उस बर्फीले इलाके में मौजूद कैसल के अंदर मौजूद होगा। सो मरे हुए डिफेंडर स्ट्रेंज की बॉडी में हमारा डॉक्टर स्ट्रेंज नहीं बल्कि सिनिस्टर स्ट्रेंज हो सकता है, जिसको शायद तक हमारा डॉक्टर स्ट्रेंज यहाँ पर हरा देता है, बट वो इस कैसल में डिफेंडर स्ट्रेंज की बॉडी में आ जाता है, जिससे Doctor Strange Multiverse of Madness की प्लॉट ऑलमोस्ट क्लियर है, बट मिसिंग है तो डिफेंडर वोंग का रोल, जो कि क्या पता इस मूवी के अंदर शॉर्ट ही होगा। खैर मैंने कंक्लूडिंग पार्ट पहले ही बता दिया था ताकि आपका इंटरेस्ट बना रहे वीडियो पर, लेकिन अब आते हैं मोडो के इस लाइन पर जहां वो कहता है कि ब्रह्मांड का सबसे बड़ा खतरा तुम ही हो, जो कि पहली बार सुनने में लगेगा कि ये हमारे डॉक्टर स्ट्रेंज के लिए कहा जा रहा हो, बट क्या पता वो लाइन मूवी में फोरशैडो कर रहा हो कि जितने भी कांड हो रहे हैं उनके पीछे हमारा डॉक्टर स्ट्रेंज नहीं बल्कि डॉक्टर स्ट्रेंज का वेरिएंट या फिर स्पेसिफिक होकर बोलूं तो सिनिस्टर स्ट्रेंज का हाथ है। एज जब हमारा डॉक्टर स्ट्रेंज सिनिस्टर स्ट्रेंज के सैंक्टम सेंटोरम में घुस रहा होता है, जहां उसका दरवाजा अपने आप खुल जाता है, तो यहाँ पर जो आप कार्विंग देख सकते हैं, सिमिलर कार्विंग आपको इस कैसल में यहाँ देखने को मिल जाएगा। सो मेरे ख्याल से वांडा एंड सिनिस्टर स्ट्रेंज एक साथ काम कर रहे हैं, जहां सिनिस्टर स्ट्रेंज को पावर की भूख होगी, वहीं वांडा को अपने बच्चे चाहिए होंगे। बट जैसा मोस्टली फिल्मों में हमने देखा है कि जब दो विलन एक साथ काम कर रहे हो तो एक धोखा दे ही देता है, तो उसी तरह सिनिस्टर स्ट्रेंज भी यहाँ पे वांडा को धोखा देता है एंड अपना काम बनते ही वांडा को एक मिरर डायमेंशन या मिरर प्रिजन जैसे चीज में कैद कर देता है, जिसके बाद से जब वांडा अपने कियोस मैजिक से एनर्जी बॉल छोड़ती है तो वो मिरर से टकरा के वहीं पे रिफ्लेक्ट बैक करता है, जिसका एक ग्लिम्स हमें टीवी स्पॉट में देखने को मिल चुका है। जिसके बाद वोंग आकर वांडा को छुड़ाता है एंड कहता है कि जो हुआ सो हुआ, अब सब ठीक करने में मेरी मदद करो। जिसके बाद से इन दोनों का टीम अप हमें मूवी में देखने को मिलेगा, जैसा कि टीवी स्पॉट के इस शॉट को देखने के बाद से लग रहा है। अब यहां तक तो सुन के लग रहा होगा कि सब कुछ पानी के जैसा साफ हो गया है, बट हमारे पास जो दूसरी पॉसिबिलिटी है कि कैसे सिनिस्टर स्ट्रेंज जो कि इस मूवी का मेन विलन होगा उसका पार्ट प्ले आउट होगा, उसको सुनने के बाद से आपके होश ही उड़ जाएंगे। तो कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि आने वाला पॉसिबिलिटी बहुत ही वाइल्ड होने वाला है। तो इतना तो आप भी समझ गए होंगे कि डॉक्टर स्ट्रेंज जब नेक्सस ऑफ रियलिटी वाली जगह पे पहुंचते हैं तो उसके बाद से किसी कारणवश वो सिनिस्टर स्ट्रेंज की दुनिया में जा गिरते हैं, जहां उनका सामना सिनिस्टर स्ट्रेंज से होता है। बट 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 यहाँ पर हमारा डॉक्टर स्ट्रेंज हार जाता है और सिनिस्टर स्ट्रेंज हमारे डॉक्टर स्ट्रेंज के बॉडी पर काबू पा लेता है और उसके बाद से वो माउंट वंडागोर वाले कैसल या फिर जो भी ये जगह है वहां पर पहुंच जाता है। सिनिस्टर स्ट्रेंज का डॉक्टर स्ट्रेंज के बॉडी पर काबू करने के पीछे का कारण ये होगा कि वो अपने यूनिवर्स का नेक्सस बीइंग हो सकता है, और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक यूनिवर्स में दो नेक्सस बीइंग नहीं हो सकते हैं, इसीलिए यहाँ पे सिनिस्टर स्ट्रेंज डॉक्टर स्ट्रेंज की बॉडी को यूज करेगा ताकि वो मेन यूनिवर्स में आ सके। So maybe Wanda and Sinister Strange का मेन प्लान होगा कि दो यूनिवर्स को मर्ज कर दे, जिसकी वजह से वांडा को अपने बच्चे मिल जाएंगे, वहीं सिनिस्टर स्ट्रेंज को केओस मैजिक पावर मिल जाएगा या डार्क होल्ड को भी वो एब्जॉर्ब कर लेगा जैसे कॉमिक्स के अंदर वांडा ने किया था। एंड ये बात मैं हवा में नहीं बोल रहा, अगर आप रिसेंट टीवी स्पॉट में वांडा के ये डायलॉग सुने तो उसमें वो बोलती है कि try not to break the multiverse, मतलब कि कोशिश करना कि मल्टीवर्स ब्रेक ना हो, जो कि वो सिनिस्टर स्ट्रेंज को कह रही होगी। एज सिनिस्टर स्ट्रेंज जिस दुनिया से आया है वहां का क्या हाल था वो तो हम लोगों ने ट्रेलर में देख ही लिया था। तो यहाँ पर मैं अगर हमारे सेकंड पॉसिबिलिटी को समराइज करूं तो वांडा और सिनिस्टर स्ट्रेंज का प्लान रहता है कि वो दो यूनिवर्स को मर्ज कर दें ताकि उनके मतलब पूरे हो। बट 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 हमारा स्ट्रेंज अहम मौके पर आएगा और बुक ऑफ विशांति की मदद से उन्हें रोक देगा। यहाँ पर हमारा डॉक्टर स्ट्रेंज सिनिस्टर स्ट्रेंज की दुनिया में पड़े डिफेंडर स्ट्रेंज की बॉडी में घुसकर उस जगह पर आएगा और शुरू में मात खाएगा, एज उसकी बॉडी हम यहाँ पे पड़ा हुआ देख सकते हैं। बट हमारे डॉक्टर स्ट्रेंज का डिफेंडर डॉक्टर स्ट्रेंज के बॉडी में मात खाने का मेन कारण ये होगा कि अमेरिका चैवेज के कैरेक्टर पर प्रेशर बनाया जा सके कि वो अपने पावर्स को कंट्रोल ना करने की कमजोरी से फाइट बैक करे और वहां उस मैदान से भागने छोड़ के फाइट बैक करे।
एज इससे पहले जब उसने फाइट बैक नहीं किया था तो अपने मेंटर या गार्डियन जो कि डिफेंडर स्ट्रेंज होगा उसे खो चुकी थी, तो दोबारा से डिफेंडर स्ट्रेंज को ऐसे मात खाता देखकर वो ट्रिगर होगी एंड जंग में उतरेगी, जिसका एक ग्लिम्स हमें ट्रेलर में ही देखने को मिल गया था। वेल I know ये Theories एंड पॉसिबिलिटीज सुनने में स्ट्रेंज लग रहे होंगे, बट जिस मूवी का नाम ही स्ट्रेंज है उससे आप क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हो। बाय the way, कई लोग पूछते हैं कि डॉक्टर स्ट्रेंज ने ऐसा क्या किया होगा जिसके वजह से मल्टीवर्स में इतना कियोस मचा है। तो बॉस मुझे लगता है कि थानोस का स्नैप एक एब्सोल्यूट पॉइंट होगा जिसको बदलने के वजह से ये सब हो रहा है। ये बस मेरी थ्योरी है, आपका क्या कहना है इस पर मुझे जरूर बताइएगा। और मैं यहाँ पर एक बात क्लियर कर दूं कि जस्ट because TV वालों ने ये कह दिया था कि it was suppose to happen, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो नेक्सस पॉइंट एक एब्सोल्यूट पॉइंट होगा। एज नेक्सस इवेंट तय करने वाला कैंग या उसके वेरिएंट रहते हैं, वहीं एब्सोल्यूट पॉइंट तय करने वाला सबका माई बाप है, जिसके वजह से यूनिवर्स स्टेबल रहता है।
यहाँ पर एब्सोल्यूट पॉइंट तय करने वाले मूवी के राइटर या फिर कहें सबके हेड केविन फाइगी हो सकते हैं, बट जो नेक्सस इवेंट वाला क्राइटेरिया है उसके लिए कैंग की क्या जरूरत है वो मायने रखती है। जैसे कि ही हू रिमेन्स उन्हीं इवेंट को होने देता था जिसके वजह से वो वहां पर हमेशा बना रहे, लेकिन जैसे ही सिल्वी ने उसे मार दिया तो उसके बाद से उन पॉइंट्स पे नजर रखने वाला कोई नहीं बचा, जिसके वजह से जिसके वजह से कैंग the conqueror नाम का कैरेक्टर अब टीवीए का हेड है। I hope आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो और आज की जो Theories है वो इंटरेस्टिंग लगे हो, और अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब मार दीजिएगा और पुराने हैं तो प्लीज चेक किया आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि ये लोगों की मदद करे, अपना ख्याल रखे एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रेट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.